मेरे को नहीं आता Google Android Studio क्योंकि मैंने कभी यूज़ किया ही नहीं और मैंने कभी सीखा ही नहीं। हाँ सच बोल रहा हूँ। लेकिन मैं किसी भी एप्लीकेशन को reskin कर सकता हूँ, उसका कस्टमाइजेशन कर सकता हूँ और उसको Google प्ले पर पब्लिश कर सकता हूँ। तो मैंने ये कैसे सीखा? तो गाइस सिंपल है, जब तक आप ट्राई नहीं करोगे जब तक आप कुछ भी सीख नहीं पाओगे। तो मैं बताता हूँ मैंने कैसे कैसे सीखा स्टार्टिंग से। तो मैंने पहले एक सोर्स कोड को परचेज किया, देन उसके बाद उसका जो डॉक्यूमेंटेशन होता है वो कंप्लीट मैंने स्टार्टिंग से लेके एंड तक पूरा पढ़ा। देन पढ़ने के बाद एक एक स्टेप मैं फॉलो करता गया, साथ के साथ मुझे समझ आता गया कि ये चीज़ ये काम करती है, क्योंकि मुझे थोड़ी बहुत कोडिंग की नॉलेज थी। तो मैंने कस्टमाइजेशन पे पहुंच के वहाँ पे एक एक चीज़ को देखा कि कौन सी चीज़ किसके लिए काम कर रही है। तो वहाँ से मुझे करेक्ट आइडिया मिल गया कि कौन सा फंक्शन किस काम के लिए यूज़ होता है, लाइक कलर्स के लिए क्या यूज़ होता है, strings dot X M L files वगैरह कहाँ पे होती हैं। तो बहुत ईजी है इसको सीखना, कोई हवा नहीं है। कुछ लोग सोचते हैं कि एप्लीकेशन में बहुत ज़्यादा कोडिंग होती है, लेकिन मेरे भाई ऐसा कुछ नहीं है, बस थोड़ा बहुत समझ आना चाहिए। बस एक बार देख लोगे तो सारा कुछ अपने आप ही समझ आ जाएगा। ये तो था इसका ओवरव्यू। अगर इसके हम कमाई की बात करें तो इसमें आप जो अपनी वेबसाइट पर अर्निंग कर रहे हो उसका डबल यहाँ एप्लीकेशन में अर्निंग होती है। वो कैसे? लाइक आपने कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करी होगी या फिर कोई भी गेम वगैरह डाउनलोड करे होंगे Google प्ले स्टोर से या फिर एप्पल स्टोर से, तो उसमें आप देखोगे कि बार बार एड्स शो होती रहती है, तो उन्हीं एड से पैसा कमाते हैं। लेकिन यहाँ पे Google एडसेंस काम नहीं करता, यहाँ पे काम करता है Google एडमॉब। और Google एडसेंस से भी ज्यादा इजी है Google एडमॉब, उसका अप्रूवल बहुत इजी है। जहां आपको Google एडसेंस में एक दो हफ्ते वेट करना पड़ता था, वहीं आपको Google एडमॉब का इंस्टेंट अप्रूवल मिल जाता है। लेकिन हाँ, आपके पास एक एप्लीकेशन होनी चाहिए और वो Google प्ले स्टोर पर पब्लिश होनी चाहिए। विदाउट पब्लिश मोस्टली केसेस में आपके एड्स शो नहीं होंगे। मैंने लाइव एक्सपीरियंस किया है तभी मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मैंने भी जिस एप्लीकेशन को reskin किया था मैंने उसको Google प्ले स्टोर पर डाला। Google प्ले स्टोर पर डालने से पहले मैंने एपीके को जो टेस्ट कर रहा था तो उस पर कोई भी एड शो नहीं हो रही थी, लेकिन जब Google प्ले स्टोर पर उसको डाल दिया तो डालने के बाद फिर मैंने जब उसको यूज़ किया, जब जाके उस पर एड्स रन हुई, तब जाके मुझे ऐड दिखाई दी उस पर। तो मैंने एक्सपीरियंस किया है जब भी मैं आपको बता रहा हूँ। तो जिस एप्लीकेशन को मैंने reskin किया था, आज मैं फिर से आपके सामने उसको reskin करके और कस्टमाइजेशन करके एक एक चीज़ बताने वाला हूँ, जिसे आपको भी इजी समझ आए और इन फ्यूचर अगर आप कोई भी एप्लीकेशन को reskin करते हो तो आपको इजी हो उसको reskin करने में या फिर कस्टमाइजेशन करने में। तो बिना किसी देरी के मिलते हैं एक छोटे से इंट्रो के बाद। हे एवरीवन, मेरा नाम है सिद्धार्थ और वेलकम है आप सबका मेरे चैनल SECHNO में। तो दोस्तों मेरे पास यहाँ पर एक प्रोजेक्ट है बिटकॉइन माइनर के नाम से। तो मैं सिंपल इसमें पहले ओपन करके दिखा देता हूँ कि हमको इसमें क्या क्या फाइल मिलने वाली है। तो हमको यहाँ पे देखो, यहाँ पे एंड्रॉयड का कोड मिलने वाला है, साथ के साथ डॉक्यूमेंटेशन की फाइल मिलने वाली है, पीएचपी का कोड मिलने वाला है एंड स्क्रीनशॉट्स है कुछ जिनको आप देख के देख सकते हो क्या चीज़ है ये। ठीक है, एक्चुअली ये स्क्रीनशॉट इसके हैं कि फंक्शन दिखा रहा है कि किस तरह से काम करता है और क्या क्या शो करता है इसमें।
ठीक है, तो आप देख लेना इनको। तो यहाँ पे जो पीएचपी कोड आपको दिख रहा है, ये पीएचपी कोड आप अपने वेबसाइट पे जाके, मतलब कोई एक वेबसाइट बना के या फिर उसका सब डोमेन वगैरह बना के, तो उस पर इंसर्ट कर सकते हो उस पूरे कोड को। यहाँ पे ये कोड है, ओपन करके देखो, यहाँ पे ये सारा कोड है। इसके अंदर देखो डेटाबेस के अंदर डेटाबेस की जो फाइल दे रखी है, इसको आपको इम्पोर्ट करना अपने डेटाबेस के अंदर। देन यहाँ पे जाने के बाद आपको कन्फिग में जाना है, यहाँ पे इधर इंक्लूड्स में जाके, देन इंक्लूड्स में जाके एक कन्फिग के नाम से एक फ़ाइल होगी, इसको मैं जब ओपन करता हूँ, ओपन, तो ओपन होने के बाद यहाँ पे देखो ये फाइल खुल जाती है। तो यहाँ पे डेटाबेस का नाम आ जाता है, डेटाबेस का यूज़र पासवर्ड। तो इसमें आप अपने डेटाबेस को अपडेट कर सकते हो, जिससे आपकी ये एडमिन पैनल ओपन हो जाएगा बाद में। तो सिंपल इसको हम बाद में सेटअप करेंगे जब हमारा एंड्रॉयड कोड पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अभी इसको बाद के लिए छोड़ देते हैं, बाकी फाइलें हम देख लेते हैं और क्या क्या हमारे पास। और इसमें हमको मिल जाता है यहाँ पे एंड्रॉयड कोड। तो एंड्रॉयड कोड को हम यहाँ से नहीं खोलेंगे, हम एंड्रॉयड कोड को android studio में खोलने वाले हैं। तो android studio आपको डाउनलोड करना है, मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है। यहाँ पे आपको डालना है android studio, तो ये आपको ले जाएगा वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे देखो ये पहला ही जो आ रहा है, या फिर इसको क्लिक कर देना या फिर यहाँ पे क्लिक कर देना। तो मैं इस पर क्लिक करके जाता हूँ। तो ये ओपन होने के बाद आपको देखो यहाँ पे डायरेक्टली एक डाउनलोड का बटन दिख जाएगा। आपको सिंपल इस पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर देना है। ज़्यादा ये नौ सौ चौदह एम बी की फ़ाइल है, एक जी बी के आसपास होगी। तो आपको इसको डाउनलोड कर लेना पहले। देन डाउनलोड हो जाने के बाद आपको इसको ओपन करना है android studio, android studio. तो मेरे यहाँ पे android studio खुल चुका है। मैं कुछ यहाँ पे पहले से ही काम कर रहा था किसी फाइल के ऊपर, तो मैं इसको हटा देता हूँ। आपका एकदम फ्रेश खुलेगा तो आपका पहले ही ओपन करने के लिए मांगेगा कि कोई भी फाइल ओपन करो, तो आपको सिंपल यहाँ पे ओपन पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे ओपन पे क्लिक करने के बाद आपको फाइल को देखना है। मेरी जो फाइल थी बिटकॉइन के नाम से डाउनलोड में, तो मैं यहाँ पे अपनी फ़ाइल को खोल लेता हूँ। सिंपल आपको अपनी फ़ाइल में जाना है। देन यहाँ पे एंड्रॉयड कोड जो है हमारा, एंड्रॉयड कोड को ओपन करना है। देन सिंपल आपको ये जो एंड्रॉयड का लोगो बन रहा होगा इस पर आपको क्लिक करना है। जो पहला वाला होगा ना, पहले वाले पहले वाले पे ही क्लिक करना है, या दूसरे वाले पे नहीं करना, क्योंकि हमारी ये फाइल हमको चाहिए। तो इसको सिंपल हम ओपन कर लेंगे। दिस विंडो कर लेता हूँ। अभी थोड़ा लोडिंग लेगा। तो यहाँ पे आने के बाद आपको कुछ ऐसे इश्यूज आएंगे कि आपका ग्रेडल जो है ग्रेडल अपडेट नहीं होगा। और आप याद रखना कि आपको किसी भी प्रोजेक्ट के ग्रेडल को अपडेट नहीं करना है, क्योंकि ये जो भी प्रोजेक्ट बन रहा होगा ये करंट जो ग्रेडल पे काम करेगा। अगर आप इसके ग्रेडल को ऊपर नीचे करते हो तो मोस्टली केसेस में ये काम नहीं करेगा, 99% है ये काम नहीं करेगा। 1% है कि आपके लक हो आपका काम कर जाए। लाइक अगर आपका एरर आता है तो फिर से आपको ओपन करके फाइल पे दोबारा ही काम करना पड़ेगा।
आपकी सारी मेहनत बेकार जाने वाली है। तो जो मैं बता रहा हूँ वही स्टेप फॉलो करना। देन यहाँ पे देखना आप यहाँ पे कुछ ग्रेडल बिल्ड कर रहा है अभी हमारा, जो भी ये हमारी फाइल्स है उसको बिल्ड कर रहा है, ठीक है। इसको छोड़ के हमें अभी इसके फाइल में जाना है कि आपको यहाँ पे मोस्टली केसेस में कौन कौन सी फाइल्स स्टार्टिंग में आपको डाउनलोड करनी है। तो यहाँ पे देखो आपका एक टूल्स का ऑप्शन होगा, आपको सिंपल टूल्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देन टूल्स के ऑप्शन पे यहाँ पे देखो एस डी के मैनेजर होगा, इसको ओपन करना है। देन यहाँ पे आपको एस डी के प्लेटफॉर्म में जाके, रुको एक मिनट, ये थोड़ा लोडिंग लेगा। यहाँ पे देखो लो लुकिंग फॉर अपडेट्स आ रहा है कुछ, अब इसको होने देते हैं पहले। तो यहाँ पे देखो ये फाइल्स हमारी खुल चुकी हैं गाइज। तो आपको अपनी एप्लीकेशन जिन जिन प्लेटफॉर्म पे चाहिए, एंड्रॉयड 11, एंड्रॉयड 10, एंड्रॉयड 9, 8, तो उनको यहाँ पे क्लिक कर लेना। तो जैसे ही आपको यहाँ पे क्लिक करोगे, देन क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे करना है अप्लाई, ठीक है। अप्लाई करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ ओके का ये मैसेज आएगा, सिंपल आपको फिर से ओके करना है। तो यहाँ पे एक ये ऑप्शन आ जाएगा डाउनलोड का। कुछ केसेस में आप क्या करते हो, आप सब पे क्लिक कर लेते हो एक साथ में और उनको एक साथ डाउनलोड करने की कोशिश करते हो, लेकिन वो एक साथ डाउनलोड नहीं होंगी, आपको चार पाँच चार पाँच करके ही डाउनलोड करनी पड़ेंगी, क्योंकि मोस्टली केसेस में ये क्रैश हो जाता है। आपकी मेहनत बेकार जाए, इससे अच्छा तो आप धीरे धीरे काम करें तो ये अच्छा है। अभी मेरे को इसकी ज़रूरत नहीं है तो मैं इसको कैंसिल कर लेता हूँ और देन इसको भी कैंसिल कर लेता हूँ। आप देख लेना आपको जिन जिन सॉफ्टवेयर पर चाहिए, लेकिन हाँ आपको ये करना ही पड़ेगा, अदरवाइज आपका सॉफ्टवेयर रन नहीं होगा। देन फिर से आपको टूल्स में जाना है, फिर से आपको एस डी के मैनेजर में जाना है। एस डी के मैनेजर में जाने के बाद यहाँ पे एस डी के टूल्स को ओपन करना है। अभी आपने क्या किया था, अभी आपने प्लेटफॉर्म्स पे डाउनलोड करे थे, अब आपको टूल्स डाउनलोड करने हैं। तो यहाँ पे आपके मैंडेटरी टूल्स कौन कौन से हैं, लाइक एंड्रॉयड एस डी के बिल्ड टूल्स यहाँ पे आपको मैंडेटरी डाउनलोड करने ही करना है। जैसे मेरे यहाँ पे अपडेट किया हुआ, मैं इसको बाद में अपडेट कर लूँगा। और यहाँ पे एंड्रॉयड ऑटो API सिमुलेटर, ये ये जो भी चीज़ है एस डी के से related, Android S D K platform tools, play A P K expansion library, Google Play instant development S D K, play play वाले Google प्ले सर्विसेज, तो इनको आपको इंस्टॉल कर लेना है। एंड्रॉयड इमुलेटर, ये भी इमुलेटर है जो भी आप यहाँ पे रन करके देखोगे, जहाँ पे एंड्रॉयड का सा एक डिस्प्ले आ जाता है तो वो आपकी एप्लीकेशन को रन करके दिखाता है। तो ये वो है, इसको भी आपको इंस्टॉल कर लेना। मेरे यहाँ पे अपडेट आ गया, मैं इसको बाद में करूँगा, मैं इसको कैंसिल कर लेता हूँ। तो आप इनमें सभी को इंस्टॉल कर सकते हो, इसमें ऐसा नहीं है कौन सा करना कौन सा नहीं करना, तो आप सबको कर सकते हो कि इससे मैंडेटरी नहीं है। तो मैं इसको कैंसिल कर लेता हूँ। देन आपको यहाँ पे फिर से टूल्स के अंदर आना है। देन टूल्स के अंदर आपको यहाँ पे एवीडी मैनेजर का ऑप्शन दिख रहा होगा, एवीडी मैनेजर। अभी आपने एसडीके किया, अब आपको एवीडी मैनेजर करना है, यहाँ पे क्लिक करना है आपको। तो यहाँ पे आपको कुछ डिवाइसेस के लिए दिखा रहा, तो आपका यहाँ पे एम्प्टी आएगा। मैंने कुछ डिवाइसेस पहले से ऐड कर रखे हैं, तो आपको सिंपल यहाँ पे क्रिएट वर्चुअल डिवाइस का ऑप्शन आएगा, आपको क्रिएट वर्चुअल डिवाइस पे क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएंगे अपने डिवाइस के अकॉर्डिंग, लाइक आप कौन से भी डिवाइस पे अपनी एप्लीकेशन को टेस्ट करना चाहते हो। लाइक जैसे पिक्सल एक्सेल है तो यहाँ पे इसका साइज़ दे रखा है फाइव फाइव का।
पिक्सल 5 का साइज़ है सिक्स का एंड फोर ए का फाइव एट। इन हार्डवेयर्स पे आप अपनी एप्लीकेशन को रन कर लोगे तो सिंपल आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अभी मेरा जो है मैंने डाउनलोड कर रखा है एंड्रॉइड 11 के लिए। एंड्रॉइड 11 बोले तो मेरा जो अभी एप्लीकेशन है वो एंड्रॉइड 11 के ऊपर मैं रन करके देखना चाहता हूँ। आप इनमें से कोई भी कर सकते हो, ऐसा कुछ इसमें मैंडेटरी नहीं है, आप इसमें हाई पे भी जा सकते हो। तो इस सिंपल इस पर फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करना है। देन आप इसको नाम दे सकते हो, देन लैंडस्केप, अच्छा आपको लैंडस्केप चाहिए या फिर पोर्ट्रेट चाहिए तो इसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हो। बाकी आपको कुछ नहीं छेड़ना है, बाकी सेम टू सेम आपको रहने देना है। देन आपको कर देना है फिनिश, ये आपका डाउनलोड कर देगा। जैसे मैं यहाँ पे देखो फिनिश करता हूँ तो यहाँ पे क्रिएटिंग कर रहा है अभी, जैसे मेरे यहाँ पे कर दिया क्रिएट। तो साइज़ ऑन डिस्क ये पाँच सौ तेरह एम बी का साइज़ ले रहा है मेरे डिस्क के अंदर। अभी मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। यहाँ पे आपको सिंपल अपने डिवाइसेज ऐड कर लेने हैं। मैं आपको पहले ही बता देता हूँ आपको कौन कौन सी डिवाइस ऐड करने हैं यहाँ पे। जैसे क्रिएट पे जाओगे आप, एक तो आपको जो हार्डवेयर चाहिएगा वो फ़ोन के लिए चाहिएगा, फ़ोन के लिए आप कोई भी साइज़ ले सकते हो। दूसरा आपको जो चाहिएगा टैबलेट के लिए चाहिएगा, टैबलेट के लिए आप यहाँ पे कोई भी साइज़ ले सकते हो। अगर आप अपने एप्लीकेशन को टीवी के लिए भी यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पे टीवी का भी ऑप्शन है, तो आप टीवी के लिए भी जा सकते हो। बाकी टैबलेट, ऑटोमेटिव ये बहुत ही मोस्ट कम यूज़ होते हैं, वी आर ओ एस भी जा सकते हो आप, ठीक है। तो आप इन सब प्लेटफॉर्म पे जा सकते हो। देन नेक्स्ट करके सिंपल फिनिश कर देना। मैं कैंसिल कर लेता हूँ, इसको भी मैं अभी हटा देता हूँ। तो अब आपका Android studio फुली सेटअप हो चुका है। अब आपको कुछ नहीं करना है, अब सिंपल आना है अपने प्रोजेक्ट के ऊपर। तो आप देखो मेरा यहाँ पे ग्रेडल प्लगइन अपडेट हो चुका है। अब हम सिंपल अपना खोलेंगे डॉक्यूमेंटेशन। हम डॉक्यूमेंटेशन के अकॉर्डिंग चलने वाले हैं हम, क्योंकि हम कोई भी चीज़ मिस नहीं करने वाले। कोई भी प्रोजेक्ट के लिए उसका ओनर ही बता सकता है कि वो कैसे, उसने कैसे वर्क किया है। मैं सिंपल इसके डॉक्यूमेंटेशन के अंदर जाऊंगा, यहाँ पे मेरी फाइल है, देन फाइल के अंदर फिर फाइल है, देन फिर फाइल है, फिर डॉक्यूमेंटेशन है। देन इसने यहाँ पे एक डॉक्यूमेंटेशन की पीडीएफ दी हुई है, मैं इसको ओपन कर लूँगा। यहाँ पे मेरी कंप्लीट पीडीएफ ओपन हो चुकी है। जैसे देखो ये बता रहा है कि वैल्यूज़ का एक ऑप्शन है, यहाँ पे वैल्यूज़ के अंदर आपको स्ट्रिंग्स का ऑप्शन मिलेगा जिसके अंदर आप अपना नेम चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो हम सेम टू सेम इसको फॉलो करते हुए जाएंगे। यहाँ पे देखो हमारा एप्लीकेशन का अभी दे रखा है नाम, मैं इसको ओपन करूँगा। एप्लीकेशन के अंदर सोर्सेज में जाऊँगा, सोर्सेज के अंदर मैं मेन में जाऊँगा, देन मेन के अंदर रिसोर्स में जाऊँगा, देन रिसोर्स के अंदर हमको मिलेगा वैल्यूज़, ठीक है। तो आपको क्या क्या फॉलो करना है, तो आपको सबसे पहले ऐप का फोल्डर मिलेगा, देन, देन उसके बाद आपको मिलेगा सोर्स का फोल्डर। सोर्स जहाँ पे सोर्स से आपको क्या समझ आ रहा है कि आपके प्रोजेक्ट की फाइल्स की सोर्स कहाँ पर है, उसका सोर्स बोले तो उसका ठिकाना कहाँ पर है, तो सोर्स उसको ही बोलते हैं हिंदी में। तो हम इसको ओपन करेंगे। देन इसके अंदर तीन फाइल दे रखी होंगी, इसमें घबराना मत आपकी कौन सी होंगी। सॉरी गाइस, हम यहाँ पे एक चीज़ भूल गए थे, हमें एक चीज़ और करनी है, बहुत ज़रूरी चीज़ है जो।
हमको इस मेन को ओपन करना है। देन मेन के अंदर ये जावास्क्रिप्ट का एक फोल्डर होगा, जावा का, सॉरी जावास्क्रिप्ट नहीं जावा, क्योंकि मोबाइल के अंदर जावा चलता है। इसको हम ओपन करेंगे। देन ओपन करने के बाद इस तरह के कुछ फोल्डर आपके पास ओपन होंगे। तो सिंपल यहाँ पे जाने के बाद आपको अपने यहाँ पे कॉम वाले फोल्डर पे यहाँ पे सेटिंग को लाना है। देन सेटिंग पे यहाँ पे आपका टिक हो रखा होगा, आपको ये टिक हटा देना है। अभी देखो मेरा ऐसा आ रहा है तो आपका भी ऐसा ही शो करेगा। अब मेरे को इन फाइल्स का नेम चेंज करना है। मैं नेम चेंज कैसे करूंगा, मैं राइट क्लिक करूंगा। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर रिफ्लेक्टर का नाम मिलेगा। रिफ्लेक्टर पे आपको यहाँ पे रीनेम करना है। सेम टू सेम आपको डॉक्यूमेंटेशन में दे रखा है, मैं डायरेक्टली आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आप इसको नाम को कुछ भी रख देना। मैं जैसे रख देता हूँ इसको टेस्टिंग कर देता हूँ, लाइक बिटकॉइन कर देता हूँ, बिटकॉइन माइनर, माइन माइनर कर देता हूँ, mine miner, mine miner. Space नहीं देना है और इन लेटर्स को स्मॉल में रखना है, ठीक है। इसको करने के बाद आपको यहाँ पे दो टिक दिखेंगे, यहाँ पे मतलब दो चेकबॉक्स मिलेंगे, तो दोनों चेकबॉक्स पे आपको यहाँ पे टिक कर देना है, ठीक है। इसको सेम रहने देना है, फाइल्स में ढूंढने वाले हैं, ठीक है। और इसको कर देंगे रिफ्लेक्टर पे क्लिक। अब ये सर्च करेगा फाइल्स को, देन उसको रीनेम कर देगा, ठीक है। अब ये इसने फाइल्स को हमारा कर दिया है रीनेम। अब ऐसे ही सेम टू सेम यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। इसको भी हम ऐसे ही कर लेंगे, राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद रिफ्लेक्टर पे जाएंगे, रीनेम करेंगे। आपको जो जो नाम हटाना है आप नाम हटा सकते हो, ऐसा कुछ है नहीं। जो मैंने आपको बता दिया तो इसमें भी आप सेम टू सेम कर लेना। अब हमने कर लिया, नाम को हटा दिया। अब हम जाएंगे अपने प्रोजेक्ट के ऊपर जो हमारा रिसोर्स के अंदर है, देन वैल्यूज़, देन वैल्यूज़ के अंदर हमारा स्ट्रिंग्स, इसको ओपन करेंगे। यहाँ पे देखो मेरा टूल बार मेन जो है ये माइन माइनर आ रहा है। मैंने एक्चुअली जो एप्लीकेशन बनाई थी और Google प्ले स्टोर पे पब्लिश की थी वो माइन माइनर के नाम से करी थी। तो अगर आपको वो एप्लीकेशन देखनी है तो देख सकते हो, मैंने यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट दे दिया है। तो सिंपल सर्च बॉक्स में आप अगर डालोगे तो ये नई नई एप्लीकेशन है, नाम से नहीं आएगी। सिंपल आपको SECHNO डेवलपर्स डाल के देखना है तो आपको SECHNO डेवलपर्स में माइन माइनर के नाम से एक एप्लीकेशन दिख जाएगी। तो सिंपल इसको डाउनलोड करके आप चेक कर सकते हो कि कैसे वर्क कर रही है। दोस्तों बहुत से लोगों को ये कंफ्यूजन रहता है कि ये जो एप्लीकेशन है इस पे ऑलरेडी 200-300 डाउनलोड हो चुके हैं, तो हम इसको डाउनलोड करके अगर Google प्ले स्टोर पर डालेंगे क्या Google प्ले स्टोर इसको पब्लिश करेगा? वहां पे हमारा डुप्लीकेट कंटेंट नहीं हो जाएगा? तो दोस्तों इसका आंसर है नो, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन हाँ, आपको याद रखना है कि आपको जो जो ऑप्शन यहाँ पे दे रखे हैं वो सबको आपको कस्टमाइजेशन करना है। अब कस्टमाइजेशन से आप उसको बना रहे हो डिफरेंट, उसका कलर आप चेंज कर रहे हो, उसका आप लेआउट चेंज कर रहे हो, सारा कुछ तो आपने चेंज कर दिया, फिर डर किस बात का है? Google तो क्या, Google का बाप भी आपकी एप्लीकेशन को पब्लिश होने से नहीं रोक सकता। बस जो जो स्टेप मैं बता रहा हूँ बस उनको फॉलो करते जाना। तो यहाँ पे आपके सारे नेम दे रखे हैं, जैसे लोडिंग के लिए यहाँ पे लोडिंग यूज कर रहा है, ऐप का नाम बिटकॉइन माइनर, टूल बार नेम जो भी टूल बार में ऊपर आता है वो माइन माइनर के नाम से आ रहा है यहाँ पे। तो सारे लॉगिन साइन अप तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आप नाम चेंज कर सकते हो, ज़्यादा ज़रूरी है भी नहीं। लेकिन हाँ, जो बड़े बड़े नाम होंगे like by sign up you agree privacy policy, इस तरह के आपको यहाँ पे चेंज करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे कुछ आप चेंज कर लेना अपने अकॉर्डिंग, आपको क्या क्या चीज़ें चेंज करनी है। अब हम देखते हैं डॉक्यूमेंटेशन में हमें आगे क्या करना है। हमने यहाँ तक कर लिया, देन यहाँ के बाद हमको कुछ जाना है सेटिंग में। जैसे देखो मैंने आपको बताया था कंपैक्ट को क्लिक नहीं करना है, यहाँ पे हटा दिया इसने सेटिंग पे क्लिक करके, तो इसका डिवाइड हो जाएगा थ्री में, देखो यहाँ पे हो गया। अब इसको रिफ्लेक्टर किया था हमने, रीनेम कर दिया था। इसका पुराना वर्जन है तो इसने इसमें क्लिक नहीं किया है। हमारा जो अपग्रेडेड वर्जन है उसमें आपको क्लिक करना है, क्योंकि हमें सारी फाइल्स में ही रीनेम करना है, हमको कोई भी ऐसी फाइल नहीं छोड़नी है जिसमें ऐसा ऑथर का नाम आए। तो ये वाला नीचे जाके देखेंगे, ये वाला जो ऑप्शन था हमारे पुराने अपडेट में आता था, हमारे अब नहीं आता, अब डायरेक्टली हो जाता है। अब नीचे जाने के बाद यहाँ पे देखो एक यहाँ पे फोटो दे रखी है। अब आपको समझ नहीं आ रहा होगा ये क्या है, तो सिंपल आपको फिर से ऊपर जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आपको देखो यहाँ पे कह रहा है कि now open your Gradle script, build dot Gradle module app name dot app. इसको देखना है हमें ये फाइल कहाँ पे हमारे ग्रेडल स्क्रिप्ट के अंदर बिल्ड डॉट ग्रेडल को देखना है, sorry build dot Gradle file को देखना है। तो हमारे ग्रेडल जो है ये वाली है बिल्ड डॉट ग्रेडल, इसमें हम क्लिक करेंगे। देन क्लिक करने के बाद हमारे यहाँ पे देखो एप्लीकेशन आईडी का एक नाम है, जैसा ये सेम टू सेम कह रहा है। फ़ोटो में जाएंगे, यहाँ पे दिखा रहा है ये कहाँ गया फ़ोटो, ये रहा। एप्लीकेशन आईडी को आपको यहाँ पे चेंज करना है। तो सिंपल ये एप्लीकेशन आईडी आ गई, मैंने यहाँ पे कॉम डॉट माइन माइनर कर रखा है, आप इसको चेंज कर लेना। लेकिन याद रखना आपको यहाँ पे कॉम ज़रूर लगाना है, कॉम डॉट पीछे कुछ लगाओ ना लगाओ, लेकिन स्टार्टिंग में कॉम डॉट ज़रूर लगाना है। देन नीचे आने के बाद ये कह रहा है how to change AdMob ID. अब यहाँ पे स्टार्ट होता है आपका अर्निंग का फंडा। तो सिंपल आपको अपने एडमॉब की जो अकाउंट है उसमें जाना है। तो अब यहाँ पे आने के बाद आपको जाना है अपने ऐप्स के ऑप्शन के ऊपर। ऐप के ऑप्शन के ऊपर जाने के बाद यहाँ पे आपको सिंपल एक ऑप्शन दिखेगा ऐड योर फर्स्ट ऐप का, तो इसमें आपको क्लिक करना है। देन यहाँ पे आने के बाद आपको दो ऑप्शन पूछेगा, आप एंड्रॉइड के लिए या फिर आईओएस के लिए यूज़ कर रहे हो। हम एंड्रॉइड के लिए बना रहे हैं तो हम एंड्रॉइड पे जाएंगे। देन इसमें जाने के बाद ये पूछ रहा है next option is the app listed और सपोर्टेड ऐप स्टोर। तो ये पूछ रहा है आपसे आपकी एप्लीकेशन ऐप स्टोर पर अवेलेबल है अभी, तो हम अभी एप्लीकेशन को अभी बना रहे हैं तो अभी नो करेंगे, तो कंटिन्यू जाएंगे। तो एंड्रॉइड कर लिया। ऐप का नाम क्या था हमारा, मेरे ऐप का नाम था माइन माइनर। सिंपल मैं इसको कर दूंगा अब ऐड ऐप का। यहाँ पे सक्सेसफुली ऐड हो चुकी है, मैं डन करूँगा। यहाँ पर डन होने के बाद सिंपल आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे ऐप सेटिंग्स का, आपको इसको ओपन करना है। तो यहाँ पे आपको एक ऐप आईडी का एक ऑप्शन आ रहा होगा, ऐप आईडी, तो इसको सिंपल यहाँ पे कॉपी कर लेना, आपको क्लिक करते ही कॉपी हो जाएगा। देन जाना है अपने android studio के अंदर, यहाँ पे हमको देखना है कि है कौन सी फाइल के अंदर हमको ऐड पोस्ट करनी है। तो ये वैल्यूज़ के अंदर सेटिंग स्ट्रिंग्स में ही जाना है हमको फिर से। तो हमको ओपन करना है अपना फोल्डर, देन यहाँ हमें स्ट्रिंग्स में जाएंगे, देन सबसे नीचे जाएंगे, देखो यहाँ पे एडमॉब ऐप आईडी आ रहा है, तो सिंपल इसको हम यहाँ पे चेंज कर देंगे।
आईडी जो कॉपी करी थी उसको यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब हम बनाएंगे एड्स, बैनर आईडी और इंटरस्टेशियल आईडी। तो सिंपल इसमें कंफ्यूज मत होना ये क्या चीज़ें हैं। आपको अपने एडमॉब में जाना है, देन जाने के बाद फिर से यहाँ पे एड यूनिट्स में ऑप्शन पे जाना है, देन क्रिएट स्टार्टेड। तो यहाँ पे बैनर का ऑप्शन आ रहा है, आपको सिंपल सेलेक्ट पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे ऐड को कुछ भी लिख देंगे, मैं बैनर लिख देता हूँ। देन आपको सिंपल और कुछ नहीं करना, क्रिएट कर देना है। देन क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पे डन कर देना है। अब आपका एक यहाँ पे कोड आ रहा होगा, ये रहा, तो इसको यहाँ पे कॉपी करना है। देन जाना है अपने प्रोजेक्ट के अंदर। प्रोजेक्ट के अंदर यहाँ पे देखो बैनर आईडी है, देन यहाँ पे इसको पेस्ट कर देना है, ठीक है, पेस्ट कर दिया। अब फिर से जाएंगे अपने एडमॉब के अंदर, एक और ऐड बनाएंगे। यहाँ पे इंटरस्टिशियल है अब, ठीक है, इसको सेलेक्ट करेंगे, देन यहाँ पे डाल देंगे इंटरस्टिशियल, ठीक है। सिंपल इसको फिर से क्लिक क्रिएट कर देना है। यहाँ पे जाने के बाद फिर से डन कर देना है, ठीक है। ये हमारे फिर से आईडी आ गई, इसको यहाँ पे कॉपी करेंगे, देन यहाँ पे इसको यहाँ पे जाके पेस्ट कर देंगे, ठीक है। अब ये हमारी हो चुकी है पेस्ट, सिंपल हो गया इतना। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन के अंदर दो तरह की एड्स हैं, एक एडमॉब एड्स और दूसरा एपलॉविन एड्स। जिन लोगों को नहीं पता एपलॉविन क्या चीज़ है, तो जैसे Google एडसेंस के अल्टरनेटिव्स होते हैं, ऐसे ही Google एडमॉब का अल्टरनेटिव एपलॉविन है। तो आप एपलॉविन से भी एड रन कर सकते हो। मैं एपलॉविन से रन नहीं करने वाला, मैं सिंपल अभी जो एडमॉब से ही रन करूंगा। तो इसको हमें डिफॉल्ट बनाना पड़ेगा, उसको बाद में करेंगे, पहले बाकी चीज़ें देख लेते हैं हमारे पास क्या क्या और बचा है। हम जाएंगे यहाँ पे, तो देखो ये कह रहा है एपलॉविन एड्स, तो इसको भी आप देख सकते हो। अगर आपको यहाँ पे एपलॉविन एड्स चाहिए तो इसमें जाके डैशबोर्ड में जाके क्रिएट कर सकते हो। ये थोड़ा लंबा प्रोसेस हो जाता है, पहले ये रिव्यू वगैरह करता है, उसके बाद आपको आईडी वगैरह देगा। तो मैं रिकमेंड करूँगा इस पर ना ही जाओ तो अच्छा है। देन इसको अभी स्किप कर देंगे। देन नीचे यहाँ पे ये कह रहा है कि अभी एपलॉविन ही चल रहा है। देन एपलॉविन पहले देख रहे थे क्या क्या चीज़ है ये, पेस्ट योर एपलॉविन आईडी, हमारे मतलब का नहीं है। हाँ, एक चीज़ हमारी रह गई, finally go to config Java and make AppLovin true and AdMob false. तो हम सिंपली अब जाएंगे कन्फिग डॉट जावा के अंदर, तो हमें देखना है ये कन्फिग हमारा है कहाँ पे। कन्फिग, कन्फिग डॉट जावा, तो जो जावा ही कह रहा है तो जावा के अंदर ही होना चाहिए। जावा के, हाँ ये रहा। तो ये जावा कह रहा है तो जावा के अंदर ही होगा, सिंपल <laughs> मैंने आइडिया लगा लिया। तो यहाँ पे कन्फिग है तो इसको ओपन करेंगे, ओपन हो जा लाडले। तो यहाँ पे देखो एक ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे कि AppLovin ads true false. अगर आपको एपलॉविन एड्स चाहिए तो यहाँ पे ट्रू कर लेना, और अगर आपको एडमॉब एड्स चाहिए तो यहाँ पे इसको ट्रू कर देना। लेकिन याद रखना एक को फॉल्स करना ज़रूरी है, क्योंकि आप एक टाइम पे एक ही ऐड दिखा सकते हो, या तो एडमॉब्स की या फिर एपलॉविन एड्स की। तो मैं रिकमेंड करता हूँ एडमॉब से ही जाओ, क्योंकि ये थोड़ा लंबा प्रोसेस हो जाता है, एप्लीकेशन रिव्यू करता है पहले पूरा, उसके बाद ही आपको अप्रूवल मिलता है। <laughs> तो आप क्यों इतना टाइम वेस्ट करोगे, Google का प्रोडक्ट यूज़ करो ना। तो अब जाएंगे डॉक्यूमेंटेशन के अंदर, देखेंगे हमारा क्या क्या और बचा है।
तो कन्फिग के अंदर ये ईमेल एड्रेस आपको चेंज करना है। तो हम जाएंगे अपनी कन्फिग के अंदर, हम कन्फिग के अंदर ही हैं। तो यहाँ पे देखो आपको ईमेल एड्रेस का यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है, तो ईमेल एड्रेस आपको चेंज कर देना है। तो यहाँ पे एडमिन पैनल यूआरएल जो मैंने आपको दिखाई थी फाइल पीएचपी वाली, कहाँ पे है मेन फाइल, तो ये वाला कोड आप जिस वेबसाइट पर भी पेस्ट करने वाले हो उस वेबसाइट का यहाँ पे आपको एडमिन पैनल का लिंक देना है, ठीक है। देन सिंपल आपको यहाँ पे लिंक दे देना है, ठीक है। अब देखेंगे हमारा और क्या-क्या बचा हुआ है। हाँ गाइस, इतना हमारा यहाँ पे पूरा सेटअप हो चुका है। देन अब आपको सेटअप करना अपना एडमिन पैनल। तो इस फाइल को हम इंस्टॉल करने के लिए एक सब डोमेन बना लेंगे। आप वेबसाइट पे भी चाहे इसको इंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन मैं सब डोमेन पे करूँगा। तो मैंने पहले से एक सब डोमेन बना के रखा है, माइन माइनर एक सब डोमेन था, ये रहा mine miner dot SECHNO dot com. तो सिंपल इसका जो फोल्डर था ये माइन माइनर था, तो हम इसके फोल्डर में चले जाते हैं। तो ये हमारा फोल्डर आ चुका है। तो सिंपल आपको ये वाला जो कोड है कंप्लीट वाला, ये यहाँ कोड से उठा के पूरा का पूरा यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है। देन पेस्ट करने के बाद आपको आना है अपने इंक्लूड्स के अंदर। देन इंक्लूड्स के अंदर आपको कन्फिग फाइल मिलेगी, देन इसको एडिट करना है। देन आपको यहाँ पे डेटाबेस की पूरी डिटेल्स डाल देनी है। देन फिर से आपको जाना है अपने फोल्डर के अंदर, ये एडमिन जो फोल्डर है इसमें आपको ओपन करना है। देन इसके अंदर भी एक इंक्लूड्स का जो ऑप्शन है इसको ओपन करना है। देन इसके अंदर भी आपको कन्फिग फाइल मिल जाएगी, देन इसको आप एडिट करो। देन इसमें भी आप अपने डेटाबेस की पूरी डिटेल्स डाल दो। आप इन दोनों को अलग-अलग भी रख सकते हैं, क्योंकि बहुत से लोग क्या करते हैं कि एडमिन का डेटा सेपरेट रखते हैं और यूजर्स का डेटा सेपरेट रखते हैं, ताकि दोनों मिक्सअप ना हो, ताकि हम जब भी एडमिन पैनल को ओपन करें तो ईजिली ओपन हो जाए, ज़्यादा लोड ना ले। आप चाहो तो दोनों सेम भी रख सकते हो, आपकी मर्जी है। मैंने दोनों को ही सेम रख रखा है, तो क्योंकि अभी इतना ज़्यादा ट्रैफिक है नहीं, जब ज़्यादा ट्रैफिक आएगा तो मैं दोनों को सेपरेट कर दूंगा। आपके यहाँ पे जो भी एडमिन डिटेल्स होने वाले हैं आपको यहाँ पे दिख जाएंगे आपके डॉक्यूमेंटेशन के अंदर। जैसे कि ये कह रहा है यहाँ पे कि आपका जो है एडमिन एंड पासवर्ड होगा one two three four five six, ठीक है। तो ये आप अपडेट कर लेना। जैसे ही कह रहा है यहाँ पे देखो सिंपल वही ऑप्शन बता रहा है, कन्फिग के अंदर आपको एडमिन पैनल का यूआरएल देना है, स्लैश दे के एडमिन दे देना लास्ट में आपको एडमिन पैनल का, ठीक है। बाद में आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंटेशन खत्म हो चुका है, मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। बाकी अब मेरी जिम्मेदारी है आपको गाइड करना, मैं आपको पूरा गाइड करने वाला हूँ। तो आपको सिंपल अपने android studio के अंदर जाना है। देन यहाँ पे जाने के बाद आप यहाँ तक कर चुके हो। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि आपको इसको कस्टमाइजेशन कैसे करना है। आप सोच रहे होंगे मैंने सब कुछ बता दिया, कस्टमाइजेशन जो हमारी मेन चीज़ है वो तो रह गया, लेकिन डोंट वरी, मैं अब बताने वाला हूँ कि आपको यहाँ पे देखो, आपको सबसे पहले एप्लीकेशन के फोल्डर में जाना है। देन एप्लीकेशन के फोल्डर में जाने के बाद सोर्स में जाना है। सोर्स में मेन फाइल जो आपकी होगी वो देन रिसोर्स में जाना है। रिसोर्स में जाने के बाद आपको यहाँ के एक ऑप्शन मिलेगा वैल्यूज़ का, आपको वैल्यूज़ ओपन करने हैं। देन यहाँ पे आपका देखो पहला जो ऑप्शन है हमारा कलर्स का ऑप्शन है, सिंपल इस पर आपको ओपन कर देना है।
तो यहाँ पे आपका जो कलर प्राइमरी है, प्राइमरी डार्क है या फिर एसेंट कलर है, आपको इनका आइडिया कैसे मिलेगा कि कौन सा कलर कहाँ पे है और किस नाम से सेव है। तो इस चीज़ को समझने के लिए आपको अपने एप्लीकेशन के लेआउट को समझना होगा। तो एप्लीकेशन के लेआउट को समझते हैं पहले। तो यहाँ पे रिसोर्सेज के अंदर ही आपको लेआउट का एक ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे लेआउट को ओपन करेंगे हम। सबसे पहले से लेकर चलेंगे हमारा एक्शन बार। तो हमारा यहाँ पे एक्शन बार कंप्लीट हो चुका है। तो अभी हमें कोड दिखा रहा है, तो लेकिन हमको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है डिज़ाइन का, ठीक है। तो हम यहाँ डिज़ाइन देखेंगे तो ये हमारा ऐसा डिज़ाइन है स्टार्टिंग में। अब हमें देखना है ये वाला कोड किस नाम से सेव है कलर्स के अंदर, क्योंकि हमें ये वाला कलर चेंज करना है। तो सिंपल इस पर हम क्लिक करेंगे। देन इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो एक ऑप्शन आ रहा है ये वाला बैकग्राउंड में जो कलर दिखा रहा है, तो ये किस नाम से सेव है। ये हमारा जो सेव है ये है ड्रॉएबल के अंदर कर्व टूल बार बीजी। तो ये हमें कहाँ मिलेगी, तो ये फोल्डर जो क्या बता रहा है ये है ड्रॉएबल, जो यहाँ पे एट बोल रहा है ये, ये वाला। तो इसके बाद जो भी आता है स्लैश से पहले ये फोल्डर होता है आपको रिसोर्सेज के अंदर ही ये फोल्डर मिलने वाला है। तो यहाँ पे देखो ड्रॉएबल ये वाला रिसोर्सेज के अंदर ही ड्रॉएबल ये फोल्डर है, इसको आप ओपन करो। ओपन करने के बाद आप देखो क्या नाम है, कर्व टूल बार बीजी। तो ये रहा कल curve tool bar B G dot X M L, आपको इसको ओपन करना है। यहाँ पे ओपन करने के बाद आपको देखो यहाँ पे कलर दिख रहा है ये, ठीक है। अब यहाँ पे इसका आपको एक्चुअल कलर मिलने वाला है, आपको कुछ और चीज़ छेड़ना नहीं है, आपको इस कलर को फॉलो करना है, ठीक है। कलर, कलर एसेंट। अब एक कलर देखना है आपको, कलर कहाँ है, कलर एसेंट है, तो आपको कलर्स में जाना है अपने। कलर एसेंट कहाँ है हमारा, ये रहा कलर एसेंट। तो ये वाला जो कलर है हमारा, ये वाला कलर है इसका कलर, ये वाला। तो आप इस कलर को चेंज करोगे तो सिंपल यहाँ पे भी ये कलर चेंज हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे इसका तीन हटा के पाँच कर देता हूँ तो सिंपल इसके अंदर भी ये कलर कंप्लीट चेंज हो जाएगा। ये थोड़ा बहुत चेंज हुआ है। मैं इसको अगर ब्लैक कर देता हूँ यहाँ पे zero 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 and एक और ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक्शन बार के अंदर जाएंगे, देखो ब्लैक हो गया कम्प्लीटली। तो आप अपने कलर के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे ये कलर यूज़ कर सकते हो। देन कलर के अंदर जाके आप इसको देख लेना, ठीक है। एसेंट में आप सारे कलर चेंज होने वाले हैं। मैं इसको बैक कर देता हूँ। देन आपको अपने एक्शन बार के अंदर जाना है और अगर आपको इसमें अपना फ़ॉन्ट चेंज करना है, लाइक अपना कस्टम फ़ॉन्ट आप इसमें डालना चाहते हो, तो आप इस पर क्लिक करके आपका इस पर फ़ॉन्ट का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे देखो ये ऑप्शन आ रहा है फ़ॉन्ट मूली बोल्ड। एक्चुअली मैंने एक कस्टमाइजेशन करके ये मूली बोल्ड फ़ॉन्ट डाला था, इसमें पहले से ही नहीं था ये फ़ॉन्ट, मैंने इसको एक्सटर्नली डाला था। तो आप कैसे डाल सकते हो, तो सिंपल ऐड के बाद फ़ॉन्ट आ रहा है, तो यहाँ पे देखो कोई फ़ॉन्ट के नाम से होगा, देखा ये रहा फ़ॉन्ट का। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। मैंने ये तीन फ़ॉन्ट, यहाँ पे दो फ़ॉन्ट डाले थे, आप ऐसे ही टी टी एफ नाम के फ़ॉन्ट डाल लेना। आपको सिंपल सर्च करना है कोई भी फ़ॉन्ट। मैं सर्च करता हूँ, जैसे मूली कर लेता हूँ, मूली फ़ॉन्ट डाउनलोड। तो यहाँ पे आने के बाद आप कोई भी वेबसाइट ओपन करके देख सकते हो। जैसे आप, मैं यहाँ पे ये वेबसाइट देख लेता हूँ यहाँ पे।
देन इसमें आने के बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड फ़ॉन्ट फॉर डेस्कटॉप का ऑप्शन मिल जाएगा। कुछ वेबसाइट में ओनली डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, तो डाउनलोड कर लेना। मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड हो चुका है। मैं इसको ओपन करके देखूंगा कि इसमें टी टी एफ नाम से कोई फाइल है नहीं है। तो ये मेरे जितने भी फोल्डर्स यहाँ पे हैं, जितने भी फाइल्स हैं, इसके अंदर टी टी एफ के नाम से ये सारी आ रही है, ठीक है। तो मैं इसको कैंसिल कर लेता हूँ, इसको हटा देता हूँ यहाँ पे। मैं जाऊँगा अपने प्रोजेक्ट के अंदर फिर से। देन इसके अंदर मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर दूंगा। अब वो आपको कैसे करना है, आपको अपने फोल्डर को ओपन करना है। फोल्डर में जाने के बाद आपको एप्लीकेशन के अंदर जाना है, जहाँ पे आपकी एप्लीकेशन का सोर्स कोड होगा, main file, then Android studio, then Android studio के अंदर आपका बिटकॉइन माइनर। देन यहाँ पे जाने के बाद आपको देखो एप्लीकेशन के अंदर जाना है। देन एप्लीकेशन में सोर्स में जाना है। देन सोर्स में जाने के बाद फिर से मेन में जाना है। देन मेन में जाने के बाद यहाँ पे देखो रिसोर्सेज का जो ऑप्शन है, इसमें जाना है आपको। देन इसमें आपको देखो ये रहा फॉन्ट का ऑप्शन है, इसमें ओपन करके सिंपल यहाँ पे वो फॉन्ट कर देना आपको पेस्ट, आपका फॉन्ट फिर यहाँ पे आपको शो होने लगेगा। अब आपको वो चेंज कैसे करना है इसके अंदर, ठीक है, कि आपका फॉन्ट यहाँ पे दिखाए, तो आपको सिंपल इसके एक्सएमएल में जाना है। ये कोड देख रहे हो यहाँ पे, इस पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पे आने के बाद आपको देखो ये जो फॉन्ट आ रहा है, इसमें अपने फॉन्ट का सिंपल नाम दे देना है। तो मेरे यहाँ पे देखो मूली अंडरस्कोर एंड बोल्ड, तो ये सिंपल आपको नाम रख देना। बाकी जो डॉट टी टी एफ है वो आपको नहीं डालना है, आपको सिंपल नाम डालना है, ठीक है। आपको वो फॉन्ट चेंज हो जाएगा। तो हमने क्या क्या सीख लिया, हमने कलर चेंज करना सीख लिया, हमने फॉन्ट चेंज करना सीख लिया। अब हमारा क्या क्या बचा है हम वो देख लेते हैं। हम जैसे दूसरे फॉन्ट के अंदर जाएंगे, हम दूसरे सेक्शन के अंदर जाएंगे, सॉरी, तो इसमें कुछ ऐसे ऑप्शन दिखा रहे हैं। अगर आपके इनके नेम चेंज करना चाहते हो तो ये आपके नेम सिंपल आपको इसी में मिल जाएंगे, आपकी स्ट्रिंग्स के अंदर ही मिल जाएंगे। जितने भी मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाए थे चेंज करने के लिए, आप चेंज कर सकते हो। बाकी इनके कलर वगैरह, आइकन वगैरह आप ये कैसे चेंज कर सकते हो। अब हमें इस लोगो को चेंज करना है, ये हम लोगो कैसे चेंज करेंगे, तो सिंपल हम पहले कोड में देखेंगे कि इस लोगो का कोड क्या है। कोड से हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि ये हम कहाँ मिल सकता है। तो कोड में जाएंगे, यहाँ पे कोड में जाने के बाद इसको देखना है कि ये हमारा किधर है। अब फिर से एक आइडिया ले लेंगे, ये जो है हमारा, तो ये आ गया। देखो ये स्प्लिट का ऑप्शन जो है यहाँ से आप देख सकते हो। तो इमेज व्यू जो ऑप्शन है ये ड्रॉएबल में आके ऐप आइकन है हमारा, ये इसकी विड्थ है, ये इसकी हाइट है, आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो इसको। तो इसको चेंज करना है हमें ऐप आइकन को, हमें जाना अपने ड्रॉएबल के अंदर, ये हमारा जो ड्रॉएबल है, अब इसके अंदर हमें देखना है ऐप आइकन 250 कहाँ पर है।
ऐप आइकन 250 तो ये हमारी पीएनजी की फ़ाइल है। आप इसको एडिट करके फ़ोटोशॉप पे या फिर कैनवा वगैरह जहाँ से भी एडिट करना है तो एडिट करके सेम टू सेम साइज़ में आपको डालना है। जो भी फाइल आपके यहाँ पे ऑलरेडी होगी, आपको देख लेना है वो क्या साइज़ की है, सेम टू सेम साइज़ आप उसको डाल देना। अब हमने ये भी सीख लिया कि आपको लोगो कैसे डालना है। सिंपल है गाइज, इन तीन जो यहाँ पे बटन दिख रहे हैं सब इनका खेल है। आप इनसे पता लगा सकते हैं कि कौन सी फाइल कहाँ हो सकती है। ऐसी मैंने सीखा था, मैंने कहीं से क्लासेस नहीं ली, कहीं से ट्यूटोरियल वगैरह नहीं देखे, किसी की वीडियोज़ नहीं देखी, बस मैं इन चीज़ों को फॉलो करते करते धीरे धीरे सीख गया कि कैसे एक एप्लीकेशन को reskin किया जाता है। देन ये सारा कस्टमाइजेशन आप अपने अकॉर्डिंग करने के बाद यहाँ पे आप जाएंगे, फिर से इसको यहाँ पे रिबिल्ड का ऑप्शन आएगा, इसको रिबिल्ड कर देना, या फिर आप डायरेक्टली जाके रन करके भी देख सकते हो। मैं यहाँ पे सीधा इसको रन करूँगा तो ये मेरा जो प्रोजेक्ट है ये मैंने अभी टैबलेट में खोल के देखा है, तो टैबलेट के अंदर ये ओपन हो रहा है। अगर आपने बिना कोई गलती करे ये सारा कुछ कर लिया है, लाइक कस्टमाइजेशन कर लिया है, लाइक इंस्टॉलेशन कर लिया है, जो जो स्टेप मैंने कंप्लीट आपको बताए हैं ये सारे कर लिए हैं, तो आपकी यहाँ पे एप्लीकेशन यहाँ रन होने लगेगी, इस तरह से दिखाने लगेगी। अदरवाइज कोई भी दिक्कत आती है तो आपकी एप्लीकेशन ऐसे रन नहीं होगी, आपके एरर शो हो जाएंगे नीचे। तो मेरी जो ग्रेडल थी वो बिल्ड हो चुकी है, अब मेरी एप्लीकेशन है लॉन्च हो रही है, वो अभी दिखाने लगेगी पूरा होते यहाँ पे। तो दोस्तों हमें हमारे एप्लीकेशन यहाँ पे मिल चुकी है, मैंने पहले ही लॉगिन कर लिया है इसमें। तो मैं इसका वर्किंग सिस्टम आपको समझा देता हूँ। जैसे देखो आप इस पर क्लिक करोगे स्टार्ट ऑन पे, देन इसमें आपसे क्वेश्चन पूछेगा कुछ, जैसे sixty sixty plus two sixty eight and two, दो बचेगा, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन thirty six thirty six, जैसे कि ये हो गया सिक्स, सॉरी सिक्सटी सिक्स। तो अब इसमें हम प्ले अगेन भी कर सकते हैं और हम बैक टू होम पेज भी कर सकते हैं। बैक टू होम पेज पे जैसे क्लिक करोगे तो ये बैक टू होम पेज आ जाएगा। तो इस तरह से वर्क करता है। पेमेंट प्रूफ में जाते हैं तो कुछ पेमेंट प्रूफ में यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। तो ये ऑटोमेटिकली जब दिखाएंगे आपको, जब कोई बंदा यहाँ से पेमेंट लेगा तो पेमेंट का ऑप्शन दिख जाता है। तो ये पेमेंट का ऑप्शन है, लाइक आप टेन थाउजेंड पॉइंट बनाओगे तो आपको zero point zero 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 one bitcoin आपको मिलेगा। तो एक तरह से ये फुद्दू बनाने वाला एप्लीकेशन है लोगों को। कौन इतना खेलता है यार, कौन दस हज़ार पॉइंट बनाने में इसमें लगेगा, वो भी इतने कम बिटकॉइन के लिए। तो भूल ही जाओ। बस एक ही गेम है छोटा सा क्विज टाइप का मैथमेटिक्स का। ये तो बिटकॉइन का बस इसलिए बना दिया कि कुछ ना कुछ इसमें मार्केटिंग वगैरह, जैसा आप समझ रहे हो ना, मार्केटिंग करते हैं जैसा लोग। कुछ लोग ऐसे होंगे चलो दस हज़ार पॉइंट बना लूँगा, इतने तो आएंगे, गेम गेम का गेम हो जाएगा, बिटकॉइन का बिटकॉइन मिल जाएगा। और आपकी अर्निंग हो ही चुकी है, क्योंकि अगर दस हज़ार पॉइंट उसको बनाने होंगे तो उसको कम से कम दस दिन या फिर पंद्रह दिन तो लग के खेलना पड़ेगा, जब जाके इतने पॉइंट्स बना पाओगे, क्योंकि एक सही क्वेश्चन पे आपको दस पॉइंट्स मिलते हैं। तो अब इसको हटा देता हूँ। लाइक अभी बात करते हैं कि आपको कैसे ये वाले जो मैथमेटिक्स के क्वेश्चन आते हैं वो कैसे चेंज करने हैं। तो मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ पे। तो गाइस मैथमेटिक्स के क्वेश्चन को एडिट करने के लिए आपको जावा के अंदर जाना है, क्योंकि ये जो खतरनाक चीज़ें होती हैं ना दोस्तों, ये जावा के अंदर ही मिलेंगी आपको। तो जावा के अंदर देखो, जावा के अंदर आपको यहाँ पे कॉम का ऑप्शन मिलेगा, तो इसको आपको ओपन करना है। देन यहाँ पे आने के बाद आपको एक क्विज़ का एक ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे, तो सिंपल समझ जाना कि इसमें ही क्विज़ होने वाली है। तो इसको ओपन करेंगे, मैथ क्वेश्चंस पे क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पे हमारे क्वेश्चंस खुल चुके हैं कम्प्लीटली। तो इसमें मैं आपको समझा देता हूँ ये क्वेश्चन कैसे हैं। लाइक हमारा जो पहला जो ऑप्शन आ रहा है ज़ीरो पे, वो वन प्लस फाइव है, तो इसमें वन प्लस फाइव क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। अब इसमें ये ऑप्शन आ रहे हैं सिक्स सेवन एट नाइन, एक से लेके चार तक हमारे ऑप्शन है रैंडमली, ठीक है। लेकिन जो हमारा फिफ्थ ऑप्शन है उसमें हमको करेक्ट आंसर देना है, ठीक है। हम रैंडमली दे सकते हैं इसको, लेकिन जो यहाँ पे फिफ्थ ऑप्शन है उसको ओनली राइट आंसर हमें यहाँ पे टाइप करना है, क्योंकि ये देखो फाइव प्लस फोर्टीन नाइनटीन, तो यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन में क्या, फिफ्थ नंबर पे क्या आ रहा है नाइनटीन, यहाँ पे ऑप्शन में भी नाइनटीन है, ठीक है। तो इनको ऊपर नीचे कर सकते हो, लेकिन इसको बिल्कुल मत भूल जाना, इसको बिल्कुल करेक्ट आपको देना है, ठीक है। आप इसमें कितने भी क्वेश्चन ऐड कर सकते हो, यहाँ पे आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितने क्वेश्चन यहाँ पे ऐड करना चाहते हो, ठीक है। बाकी तो अब हो ही गया है सारा, तो था ना एकदम इजी। अब आपने कलर चेंज करना सीख लिया Android Studio के अंदर, अब आपने आइकन चेंज करना सीख लिया, आपने फ़ॉन्ट चेंज करना सीख लिया, और बचा ही क्या है, अब सारा हो तो गया। अब आप Android Studio के अंदर जाके किसी भी एप्लीकेशन को उठा के उसको reskin कर सकते हो और अपने आप को भी डेवलपर बना सकते हो, लाइक मी SECHNO डेवलपर्स। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि Android Studio के अंदर जाके किसी एप्लीकेशन को reskin कैसे करना है, उसको कस्टमाइजेशन कैसे करना है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप कैसे इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर पर लिस्ट कर सकते हो।
तो आज की वीडियो में हमने सीखा कि कोडिंग की नॉलेज ना होते हुए भी आप कैसे Android Studio को लर्न कर सकते हो इजीली। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो के एक लाइक जरूर करना, और अगर आपको इस तरह की नॉलेजेबल वीडियोस और चाहिए तो इस चैनल को Subscribe जरूर करना, और साथ ही साथ इस नोटिफिकेशन आइकन पर क्लिक जरूर कर लेना ताकि मैं जब भी वीडियो पोस्ट करूँ आप तक सबसे पहले पहुंच जाए और आपसे वो वीडियो मिस ना हो। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के साथ अब मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye, tata, see you soon.